और यार सबसे पहले मैं आपको थैंक्स बोलना चाहता हूँ कि यार आप जो जो अच्छी अच्छी कमेंट करते हैं, उससे यार मेरे को एक बहुत ही एक अच्छा पावर मिलता है, क्योंकि जितना भी यार अभी तक मैंने कमेंट्स देखी यार, कोई ऐसे लोग नहीं है कि जिसने कोई नेगेटिव कमेंट किया। हाँ मेरे को सजेशन देते हैं कि भाई यार सबका ये थोड़ा कंटेंट ये चेंज करो, थोड़ा ये चेंज करो, थोड़ा आपका लैंग्वेज में जो भी मेरे को अच्छे से सजेशन देते हैं तो यार उनके लिए भी यार मैं यार थैंक्स कहना चाहता हूँ, क्योंकि सजेशन कौन देते हैं जो हमको चाहते हैं, राइट, जो हमारा भला चाहते हैं तो वो तो हमको सजेशन देगा ही नहीं यार। Hello what's up guys, welcome back to my channel Bangkok bubbles. कैसे हो आप सब लोग? मैं हूं आपका दोस्त अर्श। तो गाइस पिछले तीन चार दिनों से यार मेरे सब्सक्राइबर भाइयों का यार मैसेज आ रहा था कि भाई अर्श हमारे को थोड़ा कन्फ्यूज़न है जो वीज़ा के बारे में, स्टिकर वीज़ा के बारे में, तो यार उसके यार थोड़ी बात करके यार बताइए कि क्या है उसका, क्या हमको बेनिफिट लेना चाहिए। क्योंकि यार मेरे बहुत सारे दोस्तों को यार कन्फ्यूज़न थी कि यार ऑनरेबल वीज़ा लेके स्टिकर वीज़ा ले, क्योंकि दो वीज़ा से आप थाईलैंड के अंदर आ सकते हैं, राइट। तो भाइयों को थोड़ा यही क्वेश्चन था, क्योंकि मेरे कुछ ऐसे भाई है कि जो फर्स्ट टाइम आने वाले हैं थाईलैंड के अंदर, क्योंकि मेरे को इंस्टाग्राम में कुछ मैसेज ऐसे भी है कि यार वो लोग ने बोला कि वो लोग फर्स्ट टाइम थाईलैंड में आने वाले हैं तो उनको कौन सा वीज़ा लेना चाहिए। तो यार जितना मेरा एक्सपीरियंस है वो उसके हिसाब से मैं आपको शेयर करना चाहता हूँ कि ये एक्चुअल में कौन सा आपको लेना चाहिए और, और आप कैसे उसका बेनिफिट उठा सकते हैं वीज़ा का। तो सबसे पहला हो गया, जैसे मैंने आपको कल वाली वीडियो के अंदर बताया, ऑनरेबल वीज़ा के सबसे ईजिली है, आप आकर आ, सब कुछ डॉक्यूमेंट दिखा के आपको पे करके, अभी तो आपको 2000 बाद पे करना है। कुछ मेरे भाइयों ने पूछा कि अभी वीज़ा फ्री है कि नहीं है, तो भाई ऑनरेबल वीज़ा अगर आपको लेना है तो आपको 2000 बाद अभी पे करना पड़ेगा। पहले फ्री था, मतलब आई थिंक 2018 की मैं बात कर रहा हूँ, 18-19 में फ्री था, पर अभी फ़िलहाल तो ये लोगों ने वापस से मतलब जो पहले था जो मतलब जो 16 वाला जो पॉलिसी आपको 2000 बाद पे करना था वही अभी चालू है। तो जो जो मेरे भाई ऑनरेबल में आना चाहते हैं जो दो चार दिन के लिए, वो लोग ले सकते हैं। अगर जो मेरे भाई का कुछ प्लान है यहाँ पे लंबा रुकने का, कोई सेटल होने का, कोई काम ढूंढने का, जो भी उसका कुछ कंपनी का काम है, मतलब यहाँ पे लॉन्ग टर्म स्टे करने का, बिजनेस का, शॉपिंग करने का, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा यार आप इंडिया से एम्बेसी से आप अप्लाई कीजिए स्टिकर वीज़ा। अगर स्टिकर वीज़ा आप अप्लाई करोगे तो सबसे पहले तो आपको बेनिफिट मिलेगा कि आप यहाँ डायरेक्टली आप सिक्सटी डे आप रह सकते हैं, आपको कंट्री नहीं छोड़ना है। उसके बाद में अगर आपको एक्सटेंड करना है तभी भी आपको कंट्री नहीं छोड़ना है, आपको जाना है सीधा इमिग्रेशन। आप पताया में रहते हो, Bangkok में रहते हो, फुकेत में रहते हो, क्राबी में रहते हो, कोह सामुई में रहते हो, जो भी आप प्रोविंस के अंदर रहते हो, आपको जाना है सबसे नज़दीक जो इमिग्रेशन पुलिस होता है उसके मतलब उनकी जो ऑफिस में जाना है और आपका जो भी रीज़न दिखा के कि भाई आपको एक्सटेंड करना है वीज़ा टी आर कैटेगरी का टूरिस्ट वीज़ा, तो आप 60 डेज़ का आपको ख़त्म आना आने के वीक पहले आप जाके एक्सटेंड करा सकते हैं। उसके बाद में आपको एक टाइम एक्सटेंशन मिलेगा जो होगा 30 डेज़ का, तो आपको टोटल मिल जाएगा 90 डेज़। तो 90 डेज़ क्यों लेना चाहिए? क्योंकि कितने कितने ऐसे मेरा भाई है जो लोग थाईलैंड में सेटल होना चाहते हैं, जिसका कोई प्लान है कि भाई यहाँ पे वो लोग जॉब ढूंढना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं। कुछ मेरे ऐसे भाई है कि यार कुछ रिसर्च करना चाहते हैं बिजनेस के लिए कि यार कितने मेरे भाई है पहला आके देखना चाहते हैं कंट्री कैसा है, कैसा यहाँ पे सिस्टम है, कैसा यहाँ पे कल्चर है, तो वो लोग के भी लिए यार ये एक लंबा दिन अगर यहाँ पे आप रुक रुकते हैं तो आपको पूरा आइडिया आ जाएगा। और दोस्तों तीसरी बात ये थी कि कुछ मेरे भाइयों का ऐसा प्लान है कि यहाँ पर आके कुछ रेस्टोरेंट ओपन करना है, कोई कपड़े की शॉप ओपन करना है, कोई एसेसरीज का शॉप ओपन करना है, जो भी उनका बिजनेस प्लान है, जो भी यहाँ पर कोई कंपनी ओपन करना चाहता है, छोटा मोटा फर्म ओपन करना चाहता है, तो यार उनके लिए बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन है। आप टीआर कैटेगरी का वीज़ा लेके आइए, उसके बाद में यहाँ के आपके जो लॉयर से आप मतलब अप्लाई करोगे, जो आपका नॉन बी वीज़ा है, आपका जो वर्क परमिट है वन ईयर वीज़ा, तो सबसे पहले तो आपको टीआर कैटेगरी का वीज़ा लेके आना है, मतलब टूरिस्ट वीज़ा। उसके बाद में यहाँ आके आप एक्सटेंड कर सकते हैं। अगर आप ऑनरेबल वीज़ा पे है तो वो आप एक्सटेंड नहीं कर सकते। ऑनरेबल वीज़ा होता है जस्ट फिफ्टीन डेज़ के लिए कि जो लोग एक वीक के लिए आते हैं वही लोग लेते हैं। अगर आप लंबा टाइम यहाँ पर रुकना चाहते हैं, कुछ काम करना चाहते हैं, कोई रिसर्च करना चाहते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप टीआर कैटेगरी का आ, मतलब एम्बेसी से अप्लाई कीजिए और वो वीज़ा लेके प्रॉपरली जो स्टिकर आपको मिलेगा वो लेके आइए। और उसका एक बेनिफिट क्या है कि अगर आपको स्टिकर वीज़ा मिल गया तो उसके बाद में आप कोई अलग कंट्री में जाना चाहते हैं तो वो लोग भी मेंशन करते हैं कि भाई आपके पासपोर्ट के अंदर तो थाईलैंड का वीज़ा लगा हुआ है, मतलब कोई ऑनरेबल वीज़ा नहीं है, आपका तो स्टिकर वीज़ा है। तो स्टिकर वीज़ा एक वैल्यूबल वीज़ा रहता है। तो जस्ट मेरे एक्सपीरियंस से मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि भाई अगर जो भी आप कुछ ज़्यादा दिन के लिए आना चाहते हैं तो आप टीआर कैटेगरी का स्टिकर वीज़ा एम्बेसी से आप लेके आइए। और चौथी बात मेरे भाई, मेरे बहुत सारे इंडियन भाइयों ने यही पूछा कि यार हम लोग तो फर्स्ट टाइम आने वाले हैं तो हमारे लिए कौन सा एरिया बेटर रहेगा Bangkok के अंदर रहने के लिए। तो यार देखो, Bangkok के अंदर आप कोई भी एरिया में रुक सकते हैं, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, सभी सारे सेफ एरिया है, बहुत अच्छी सिस्टम है। अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है तो यहाँ पे टूरिस्ट पुलिस का नंबर है, आप उसके ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं, तो आपको जो भी हेल्प चाहिए वो भी आपको मिल जाएगी। हमारी इंडियन एम्बेसी भी इधर में है, सुखुमवित के अंदर इंडियन एम्बेसी है, चियांगमाई में है, और आपको हर एक प्रोविंस के अंदर हमारे इंडियन जो एम्बेसी के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। तो यार ऐसी कोई आपको प्रॉब्लम नहीं है। तो यार मेरे एक फ्रेंड की जो बेसिकली बात थी यार कि Bangkok के अंदर हम कहाँ पे रुके, तो यार पहले मैं सबको बता दूं, अगर आपको बजट में रुकना है, अगर आप शॉपिंग के लिए आते हैं, अगर आप बहुत ही कम दाम के अंदर आप रुकना चाहते हैं थोड़ा इंडियन कल्चर के हिसाब से, तो मैं आपको बताऊंगा यार आप प्रतुनाम एरिया में रुके, क्योंकि प्रतुनाम एरिया के अंदर आपको सस्ती होटल्स है, मतलब छोटे गेस्ट हाउस है, आपको जो रेंटल रूम सब कुछ आपको वहाँ पर मिल जाएगा शॉर्ट टाइम के लिए और लॉन्ग टाइम के लिए। इंडियन रेस्टोरेंट की मैं बात करूँ तो प्रतुनाम के अंदर दस बारह इंडियन रेस्टोरेंट है, वहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छे दाम के अंदर आपको इंडियन फूड मिल जाएगा। अगर आपको कहीं घूमने जाना है तो आप यहाँ से बहुत ईजिली जा सकते हैं। आपको टैक्सी है, मोटर मतलब बाइक टैक्सी है, जो कार वाली टैक्सी है, और आपकी जो ट्रेन है, जो स्काई ट्रेन है, जो बोट है, बस है, सब कुछ ईजिली आपको मिल जाएगा प्रतुनाम एरिया से। और हमारे बहुत सारे इंडियन भाई होते हैं, तो यार अगर आप कोई किसी से मिलना चाहते हैं और कोई सजेशन लेना चाहते हैं, कुछ आप देखना चाहते हैं, तो यार थोड़ा इजीली आपको सेट हो सकता है, बिकॉज बहुत सारे इंडियन भाई है, आप इजीली किसी से बात कर सकते हैं, आप कुछ फ्रेंड्स बना सकते हैं, तो आपके लिए थोड़ा ईजी होगा प्रतुनाम एरिया। अगर सेकंड में बात करूँ कि अगर आपको थोड़ा हाई एंड थोड़ा क्लास में अगर आपको रुकना है, थोड़ी अच्छी जगह में रुकना है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा सुखुमवित एरिया। और गाइस सुखुमवित एरिया के बारे में मैं कहूँ तो यार सुखुमवित एरिया ऐसा है कि आजू बाजू में आपको चार से पाँच ऐसे वेन्यू मिल जाएंगे कि जहाँ पे यार नाइट लाइफ का मेन जो एरिया है, सबसे पहले तो आपका नाना हो गया, आपका ग्रेस होटल का जो बाहर का पूरा एरिया हो गया, उसके बाद में ये साइड में आप देखो तो अशोक के बाजू में जो सोई काउबॉय आपको मिल जाएगी और सोई 15 के सामने भी और एक सोई है और आसपास में भी आपको छोटे मोटे बार है, छोटे मोटे ऐसे क्लब्स आपको मिल जाएगा। तो सुखुमवित के अंदर आपको हूटर से लेकर सारे ये जो म्यूज़िक वाली जो क्लब वाला सब कुछ माहौल आपको सुखुमवित के अंदर मिल जाएगा। इंडियन रेस्टोरेंट आपको मिल जाएगी, थोड़ा उसका दाम एक्सपेंसिव रहेगा because Sukhumvit area एक थोड़ा प्रीमियम एरिया है। अगर आपको स्काई लाइन का एंजॉय करना हो एक, जैसे आपको जो मेरे दोस्त सोच रहे हैं कि यार बड़ी बड़ी बिल्डिंग होती है, टावर्स होते हैं, जो एक ब्यूटीफुल नज़ारा होता है, तो सुखुमवित में अगर आप रुकते हैं कोई अच्छी होटल्स के अंदर, जो हाइट वाली होटल के अंदर, टावर वाली होटल के अंदर, तो आप स्काई लाइन का यार पूरा एंजॉय कर सकते हैं। जैसे आपकी खिड़की ओपन करोगे तो आपको एक ब्यूटी सी Bangkok की स्काई लाइन आप देख सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको नाइट लाइफ का शौक है, थोड़ा हाई एंड मतलब एक गुड कैटेगरी का अगर आपको शौक है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप रुकिए सुखुमवित के अंदर। और यार मेरे कुछ भाई ऐसा पूछते हैं कि यार अगर सुखुमवित में रुकते, प्रतुना में एरिया में रुकते तो यार साइट सीन का कैसा होता है, मतलब पिकअप ड्रॉप का ये, तो यार मैं बता दूं दोनों के अंदर सेम है। दोनों जगह से आपको जो साइट सीन के लिए बहुत ईजिली है आपको पिकअप ड्रॉप सभी कुछ सुखुमवित और प्रतुनम से सेम होता है, कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं होता। अगर आप बहुत दूर रुकते कोई अलग एरिया के अंदर तो मे बी साइट सीन का कुछ मे बी वेरिएशन आ सकता है ट्रांसपोर्टेशन का। अगर आप सुखुमवित और प्रतुनाम में रुकते हैं तो आपको ट्रांसपोर्टेशन मतलब जो साइट सीन का होता है, जैसे आप क्रूज़ में जाते हैं, आप सफारी वर्ल्ड में जाते हैं, ड्रीम वर्ल्ड में जाते हैं, ओशन वर्ल्ड में जाते हैं, तो सारा ये कुछ आपको ट्रांसपोर्टेशन बहुत ही ईजिली मिल जाएगा और सारा आपका इंक्लूड रहेगा, कोई आपको एक्स्ट्रा नहीं पे करना होगा, राइट। ठीक है गाइस, आज वाला वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट से जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। अगर आपको कुछ क्वेश्चन है, अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, अगर आपकी कोई फरमाइश है तो यार मेरे को कमेंट सेक्शन के अंदर आप बता सकते हैं, कमेंट करना मत भूलना, ठीक है। अगर आप मेरे से पर्सनली बात करना चाहते हैं तो यार मेरा इंस्टाग्राम आईडी आपको नीचे शो कर रहा है, आप मेरे को जाके फॉलो कर सकते हैं, मेरे को वहाँ पे कॉल कर सकते हैं, हम लोग बात करेंगे, ठीक है गाइस। तो मिलेंगे और एक नए वीडियो के अंदर नए कंटेंट के साथ, तब तक bye bye, see you, good night.